जब से साजित नाडिया वाला के प्रोडक्शन हाउस ने इस बात का एलान किया है कि जल्दी दर्शकों के सामने किक का सेकिंड पार्ट पेश किया जाएगा तब से ये खबरें जोरो पर है कि इसमें किस हिरोईन को मौका मिलेगा साल 2014 में रिलीज हुई किक में तो भाई जान के साथ जैकलिन फर्नेंडेस ने अपनी अदाएं दिखाई थी लेकिन किक 2 को लेकर अलग-अलग हिरोईनों के नाम सामने आ रहे हैं साथ ये बताया जा रहा है कि किक 2 से जैकलिन फर्नेंडेस का पत्ता साफ हो गया है वैसे हम आपको बता दें कि ऐसा कुछ भी नहीं है फिल्म किक 2 में सल्मान खान के साथ जैकलिन फर्नेंडेस ही मुक्य अदाकारा के रूप में दिखाई देंगी DNA से बात करते हुए फिल्म किक 2 के प्रडूसर साजित नाडिया वाला ने बताया कि मीडिया में किक 2 को लेकर जो खबरे आ रही हैं वो सारी अफवाएं हैं एक अवार्ड फंक्शन के दौरान सल्मान खान ने ये मजाग कर लिया था कि किक 2 तयार है लेकिन उसमें जैकलिन फर्नेंडेस नहीं है जिसके बाद ये सारी खबरे सामने आना शुरू हो गई हाला कि मैं आपको बता दू कि ऐसा कुछ नहीं है किक 2 में मुक्य अदाकारा के तौर पर जैकलिन फर्नेंडेस ही दिखाई देंगी तो सुना आपने अब ये साफ हो गया है कि फिल्म में ना तो दिपिका दिखाई दींगी और ना ही एमी जैक्सन खेर देखना तो अब ये दिल्चस्प रहेगा कि किक 2 में सल्मान और जैकलिन कौन सा बड़ा धमाका करते हैं हमारे और नए अपडेट्स जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकन ताकि कोई वीडियो मिशना हो